Hello students, welcome back to Magnet Brains Hindi. आपकी Lali Verma madam Magnet Brains Hindi पर आप सभी विद्यार्थियों का बहुत बहुत स्वागत करती हैं। अतिथि की तरह ये नहीं कहूंगी कि तुम कब जाओगे, मैं हमेशा यही कहूंगी आइए आइए आइए, और हमेशा मैग्नेट ब्रेन्स पर बने रहिए। अधिक से अधिक लिंक को शेयर कीजिए ताकि सभी विद्यार्थी, सभी होनहार students free online best education का लाभ ले सकें। आपको पता है ना, मैग्नेट ब्रेन्स कक्षा छठवीं से बारहवीं तक की ऑनलाइन स्कूल एजुकेशन फ्री देता है और साथ ही साथ सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोस भी आप आपके फेवरेट चैनल पर एकदम फ्री देख सकते हैं, और वो भी हमेशा। हम किसी तरह के पेड सब्सक्रिप्शन की बात ना तो कर रहे हैं और ना ही कभी करेंगे, तो अपने मन में किसी तरह का डाउट या संदेह बिल्कुल मत पालिएगा। हम जो कहते हैं वही हम करते हैं, हमारी कथनी और करनी एक है, तभी तो मैग्नेट ब्रेन्स बन चुका है भारत का number one online education free provide करने वाला प्लेटफॉर्म। डियर स्टूडेंट्स, हम पाठ्य पुस्तक स्पर्श का पार्ट तीन तुम कब जाओगे अतिथि शुरू कर चुके हैं। Previous Video आपने देखे होंगे, पाठ की व्याख्या, लेखक परिचय, और नेक्स्ट जो उसके बाद वीडियो आया था वो एनसीईआरटी समाधान था, देखा ना। और इस वीडियो में हम तुम कब जाओगे अतिथि के बहुविकल्पीय प्रश्न करने वाले हैं। अब बहुविकल्पीय प्रश्नों में मुझे आज 100% आपसे आशा है, किस तरह की? ओके, बता देती हूं। इस तरह की आशा कि आप हर एक प्रश्न का उत्तर चुटकियों में देने वाले हैं। हम्म, देंगे, क्योंकि मुझे इतना भरोसा है, इतना विश्वास है कि आपने पाठ की व्याख्या और एनसीईआरटी समाधान के दोनों जो वीडियोस हैं वो बहुत ध्यान से देखे हैं और आप हर एक प्रश्न का उत्तर देने के लिए पूर्ण रूप से तैयार हैं। तो तैयार हैं आप? यस, बोलिए तैयार हैं हम। चलिए तो चलते हैं पहले प्रश्न की ओर। पहला प्रश्न है, अतिथि को देवता कहा जाता है, पर देवता की क्या विशेषता होती है? देवता अतिथिवत रहता है, देवता घर में ही ठहर जाता है, देवता दर्शन देकर चला जाता है, देवता किसी के घर नहीं आता। अतिथि को देवता कहा जाता है, तो देवता की क्या विशेषता होती है? हम्म, देवता अतिथिवत रहता है, अतिथि की तरह रहता है? नो, देवता घर में ही ठहर जाता है, उसको बड़ा मजा आता है, कदापि नहीं। देवता दर्शन देकर अंतर ध्यान हो जाता है। यस, ओके, चलिए हम गा को सही देखते हैं और आपने <laughs> दिया है बहुत सही जवाब। अगला प्रश्न, अतिथि का देवत्व कब तक सुरक्षित रह सकता है? अतिथि देवता के समान है ना, अतिथि देवो भव, तो उसका देव देवत्व मतलब मान सम्मान कब तक रह सकती है? अतिथि के अधिक दिन ठहरने पर नो वे। अतिथि यदि अधिक समय तक किसी के घर ना रुके, हम्म ये लग रहा है। अतिथि यदि अतिथि भेंट लेकर आए, नो। यदि अतिथि पेइंग गेस्ट की तरह रहे, नो आई थिंक. तो अतिथि यदि अधिक समय तक किसी के घर ना रुके तभी तक उसका मान सम्मान बना रहेगा। I think उत्तर तो यही होना चाहिए, <laughs> यही है। वेरी नाइस। जो मैंने उम्मीद, जो विश्वास मुझे था, आप उस पर खरे उतर रहे हैं। कमेंट बॉक्स में लिखिएगा कि दूसरे का उत्तर खा, पहले का उत्तर जो भी दिया, तीसरे का उत्तर क्या दिया। मेरे उत्तर बताने से पहले आपने उत्तर दिया, लिखिएगा जरूर। चलो चलते हैं अगले प्रश्न पर। शरद जोशी जी, लेखक जी का जन्म कब और कहाँ हुआ? सन 1932 में जबलपुर में, सन 1931 में कटनी में, 21 मई सन 1931 को उज्जैन में, या 25 मई सन 1931 को भोपाल में। <laughs> कहाँ हुआ था? जल्दी बताइए। हुआ था, बता दूं? आप बता रहे हैं, ओके बताइए। का, खा, गा या घा? उज्जैन लग रहा है आपको, बहुत सही लग रहा है आपको, मान गए भाई, मान गए तुसी, ग्रेट हो, वेरी गुड। अगला, लेखक को अतिथि को देखकर अंतरिक्ष यात्री की याद क्यों आ गई? लेखक को जब लेखक ने जब अतिथि को देखा तो अंतरिक्ष यात्री की याद क्यों आ गई थी? अतिथि भी एक अंतरिक्ष यात्री था। अंतरिक्ष यात्री लाखों मील का सफर करके भी इतने दिन अंतरिक्ष में नहीं ठहरता जितना अतिथि उनके घर में ठहर रहा था। अतिथि अंतरिक्ष में जाने की बातें करता था, लेखक उनको अंतरिक्ष के किस्से सुनाना चाहता था। बताइए। अंतरिक्ष यात्री लाखों मील का सफर तय करके भी अंतरिक्ष में इतने दिन नहीं ठहरता था, इसलिए लेखक को लगा कि ये कैसा है, इसलिए अंतरिक्ष की तुलना, मतलब अंतरिक्ष यात्री की तुलना उन्होंने अतिथि की कर दी। अगला, लेखक का बटुआ अंदर ही अंदर क्यों कांपने लगा था भाई? बटुआ अंदर ही अंदर कांपने लगा था, क्या कारण था? लेखक के बटुए में वाइब्रेशन हो रही थी, अचानक ही वाइब्रेशन होने लगा। <laughs> लेखक के हाथ कांप रहे थे इसलिए बटुआ भी कांपने लगा। लेखक का बजट गड़बड़ा रहा था, ऐसा कुछ था, या इनमें से कोई नहीं? तो बटुआ कांपने का अर्थ है बजट में उतार चढ़ाव आ जाना। हम्म, वेरी गुड। अगला प्रश्न है, लेखक ने धोबी की जगह लॉन्ड्री में कपड़े क्यों दिए थे? ताकि उनके कपड़े बहुत अच्छे से धुलकर आए और यहीं विराजित हो जाएं।
या फिर अतिथि के कपड़े बहुत महंगे थे इसलिए उन्होंने कहा नहीं नहीं धोबी को मत दो, रिस्क है भाई, क्या पता कैसे धो धा कर लाएगा, इसलिए लॉन्ड्री में दे देते हैं। या फिर लॉन्ड्री लेखक के घर की थी इसलिए सोचा कौन धोबी को पैसे दे, घर में ही धुलवा लेते हैं। या अतिथि लॉन्ड्री के धुले कपड़े ही पहनता था इसलिए भाई क्या करें, अतिथि का मान रखना पड़ेगा तो लॉन्ड्री में कपड़े दिए। या फिर लेखक चाहता था कि अतिथि जल्दी चला जाए क्योंकि धोबी कपड़े धोकर देने में कई दिन लगाता है। <laughs> यही है पक्का, कर दूं ठीक? चलो मान लिया आपकी बात, बहुत सही, very well done, very good. अगला, लेखक को अतिथि से क्या उम्मीद थी? वह कुछ काम करेगा, वह लेखक की मदद करेगा, वह अगले ही दिन चला जाएगा, या इनमें से कोई नहीं। जब लेखक के घर अतिथि आए थे, अरे बहुत बहुत स्वागत है, कहाँ थे मित्र इतने दिनों से, भाभी जी नमस्कार, भाई साहब आइए आइए प्लीज, बहुत सारा अच्छे से पकवान बने गए, व्यंजन बने गए, और लेखक को ये था कि वो अगले दिन चला जाएगा, आज आया है कल चला ही जाएगा। बिल्कुल। अगला, तुम कब जाओगे अतिथि, पाठ में लेखक ने कैसे लोगों पर व्यंग किया है? तुम कब जाओगे अतिथि, इस पाठ में लेखक ने किस तरह के लोगों पर व्यंग किया है? हाँ, ये बहुत अच्छा प्रश्न है क्योंकि मनुष्य तरह तरह के होते हैं ना, भांति भांति के लोग यहाँ पर, भांति भांति की माया, हर एक इंसान एक दूसरे से भिन्न होता है, विचारों में भी, रंग रूप, हर एक में एक दूसरे से भिन्न होता है, इसलिए तो कहते हैं किसी के किसी से तुलना नहीं करनी चाहिए। तो तुम कब जाओगे माध्यम से लेखक क्या कहना चाहते हैं? राजनेताओं पर व्यंग किया है, फिल्म निर्माताओं पर व्यंग किया है, ऐसे अतिथियों पर जो आकर जाने का नाम ही नहीं लेते उन पर व्यंग किया है, या फिर शिक्षा व्यवस्था पर उन्होंने व्यंग किया है। तो किस पर व्यंग किया है? ऐसे अतिथियों पर जो आकर जाने का नाम ही नहीं लेते। अतिथि कितने दिनों से लेखक के घर में रह रहा है? पांच दिनों से, चार दिनों से, तीन दिनों से, छह दिनों से। बहुत सोच समझकर जवाब दीजिएगा। कितने दिनों से घर रह रहे थे अतिथि महोदय जी, और कब उनके घर से उन्होंने रवानगी जैसे तैसे ली? चार या पांच, तीन या छह? चार दिनों से, पूरे पूरे चार दिन हो गए थे। बहुत बड़ी बात है, किसी के घर इतना नहीं रुकना है, ठीक है? तो चार दिनों से। अगला, लेखक अतिथि को देखकर तारीखें क्यों बदल रहा था? कैलेंडर की तारीखें अतिथि को दिखाते हुए क्यों बदल रहा था? लेखक का तारीख बदलने का निश्चित नियम था, इसलिए वह अतिथि को तारीख बदलने वाला कैलेंडर दिखाना चाहता था कि देखो हमारे घर में इस तरह का कैलेंडर है। या फिर वह अतिथि को अपने कार्यक्रम के बारे में बताना चाहता था, या फिर वह अतिथि को यह बताना चाहता था कि उन्हें लेखक के घर आए कितने दिन हो गए। अरे वाह, दो तारीख हो गई, फिर भी नहीं गए।
आप अच्छा एक तारीख को आए थे, आज तो तीन तारीख हो गई। वो क्या कहना चाहते थे इसके माध्यम से? अतिथि को ये बताना चाहते थे कि लेखक के घर आए हुए उन्हें कितने दिन हो गए, परंतु अतिथि तो उनके कानों पर जूं ही नहीं रहेंगी और वो रहने लगे उनके घर। लेखक अंत में दुखी होकर अतिथि से क्या कहता है, क्या कहा? और कितना परेशान करोगे, कब तक ठहरोगे, कितनी बात करोगे, उफ तुम कब जाओगे अतिथि, क्या कहा था? हम्म उफ तुम कब जाओगे अतिथि, ये कहा था बिल्कुल कि भाई बस हो गया, तुम कब जाओगे, अब तो रवानगी लो पांचवें दिन। अगला, कहां जाकर लेखक के अतिथि से संबंध मधुरता से कड़वाहट में बदलना आरंभ कर देते हैं? बहुत सही प्रश्न है, लाइफ में याद कीजिएगा, याद रखिएगा कि कहां जाकर लेखक के अतिथि से संबंध मधुरता से कड़वाहट में बदलना शुरू हो गए। बहुत मधुरता पूर्वक वे मिल रहे थे, लेकिन कब एकदम कड़वाहट में चेंज हो गए? जब अतिथि अपना खर्चा देता है, बिल्कुल नहीं दिया। लेखक को उल्टा सीधा कह देता है, नो ऐसा भी नहीं हुआ। लेखक के विरुद्ध षड्यंत्र करता है, नो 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 ऐसा भी नहीं हुआ। जब वह अधिक दिनों तक ठहरता है, बस यही एक सबसे बड़ा मुख्य कारण था कि जो संबंध मधुरता वाले थे वे कड़वाहट में बदलने लगे थे। हम्म समझ आया? तो कहते हैं ना, अधिक मिठास में कीड़े जरूर पड़ते हैं, या फिर दोस्ती उतनी ही रखनी चाहिए, सीमित रखनी चाहिए जिसकी लिमिट बनी रहे, लिमिट्स क्रॉस ना हो, और आपसी मान सम्मान भी बना रहे। और आपसी मान सम्मान तब बना रह सकता है जब हम दिन रात एक ना कर दें किसी के घर में, अर्थात वहीं पर पड़े ना रह जाएं, वहीं पर अपना डेरा ना डाल लें, तब जाकर अपना मान सम्मान बना रहता है। अतिथि आए हैं तो उन्हें समय पर चले जाना चाहिए, और हम यदि कहीं अतिथि बनकर गए तो हमें भी समय पर एक दिन में ही लौटकर घर अपने वापस जरूर आ जाना चाहिए। अगला प्रश्न, लॉन्ड्री में कपड़े देने की बात सुनकर लेखक की पत्नी को क्या लगा? अब अतिथि चला जाएगा, खर्च बढ़ेगा, समय लगेगा, अतिथि और कुछ दिन ठहरेगा। क्या लगा था लेखक की पत्नी को? कि अतिथि और कुछ दिन ठहरेगा, जबकि लेखक को क्या लगा था कि शायद अब तो ये चला जाएगा, क्योंकि कपड़े वपड़े गंदे हो गए, अब जाने में थोड़ा साफ सुथरे कपड़े पहनने होंगे, इसलिए कह रहा है कि भाई मुझे अपने कपड़े धुलवाना है तो धोबी को बुला दो। लेखक ने कहा नहीं नहीं नहीं, धोबी को क्यों, लॉन्ड्री में धुलवाते ना कपड़े। तो लेखक की पत्नी समझ गई थी कि लगता है अब ये और ठहरने वाला है, और यही हुआ था। अगला, लेखक अपने अतिथि से किस प्रकार की आशा रखता था? आओ और अपना खर्च स्वयं उठाओ, नो। आओ और एक दो महीने रुक कर जाओ, नो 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 नेवर। आओ और दूसरे दिन सम्मान से चले जाओ, आओ पहले तुरंत आकर बताओ। क्या था, क्या उम्मीदें थी, क्या आशा थी कि भाई आओ और दूसरे दिन सम्मान से चले जाओ, जिस सम्मान के साथ आए हो वो सम्मान बरकरार रहे और चले जाओ निकलकर, तभी जाकर सही रहेगा। अगला प्रश्न, लेखक कितने दिनों से अतिथि को कैलेंडर दिखाकर तारीखें बदल रहे थे? दो, चार, तीन, एक। बताइए कितने दिनों तक? चार दिनों तक, क्योंकि अतिथि पूरे पूरे चार दिन उनके घर रुक गए थे और आखिर में लेखक ने कह दिया, उफ, तुम कब जाओगे अतिथि, कब जाओगे? अगला, लेखक किससे परेशान है? अपनी पत्नी से? नहीं नहीं, वो तो बहुत अच्छी है। अतिथि से? यही <laughs> महंगाई से, गर्मी से। तो महंगाई भी थी, वो गर्मी मर्मी वो अलग है, लेकिन सबसे ज्यादा वे परेशान था लेखक अतिथि से थे ना। हम्म अगला प्रश्न है, शरद जोशी को हिंदी साहित्य में किस रूप में जाना जाता है? एक व्यंग्यकार के रूप में, एक कहानीकार के रूप में, एक निबंधकार के रूप में, या फिर एक उपन्यासकार के रूप में। शरद जोशी जी की हिंदी साहित्य में सबसे बड़ी पहचान है वो किस पर है? एक व्यंग्यकार के रूप में। हम्म मजा आया, बहुत अच्छे से सुना समझा, इसके लिए तालियां। अपने आप की पीठ थपथपा लिया करिए कभी, सेल्फ मोटिवेशन बहुत पावरफुल रहता है। तो इसी तरह से हर एक पार्ट के हम चार खंड में डिवाइड किए हैं। सबसे पहले हम व्याख्या पढ़ते हैं, उसके बाद एनसीईआरटी समाधान, फिर बहुविकल्पीय प्रश्न, उसके बाद कंप्लीट चैप्टर रिवीजन में हम संपूर्ण चैप्टर का एक बार पुनः रिवीजन करते हैं, जिसमें एक एक पंक्ति को ध्यान से सुनते और समझते हैं। इसी प्रकार मैग्नेट ब्रेन्स हर एक विषय की शिक्षा कक्षा छठवीं से बारहवीं तक की online school education free provide करता है। साथ ही साथ सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोस भी आप अपने फेवरेट चैनल पर एब्सोल्युटली फ्री देख सकते हैं, जिनमें शामिल है NTSC, olympiad, IIT, JEE, NEET, UPSC, bank, insurance, CAIIB, JAIIB, सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोस। आप अपनी क्लास और अपने विषय के वीडियोस हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों में देख सकते हैं। बात मैं करूं हिंदी की तो हिंदी तो भाई हिंदी है, माथे की बिंदी है, ठीक है। तो यहाँ पर आप जब हिंदी का वीडियो देखें तो class ninth Hindi course B Sparsh संचयन क्या देखना चाहते हैं, क्लिक किया और प्लेलिस्ट पर गया। वहां पर बहुत अच्छे से वेल ऑर्गेनाइज तरीके से कैटेगराइज करके रखा है। जैसे आपको पाठ्यक्रम देखना है, पाठ्यक्रम का वीडियो जरूर देखिएगा जिसमें दोनों कोर्स की संपूर्ण जानकारी दी है। कोर्स ए में क्षितिज और कृतिका पाठ्यपुस्तक है भाग एक, course b में स्पर्श और संचयन भाग एक, ठीक है।
इनमें कितने चैप्टर्स हैं, गद्य खंड और काव्य खंड में कितने चैप्टर शामिल हैं, कौन लेखक कौन कवि हैं, साथ ही साथ जो शीर्षक दिया है उसका इंट्रोडक्शन भी दिया है। तो पाठ्यक्रम का वीडियो आपने देख लिया तब तो समझ लीजिए आपको साल भर का जो सिलेबस है एकदम क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा, आपको बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी। और क्लास में स्मार्टली आप कह सकते हैं कि ये अच्छा ये वाला टाइटल, अरे इसमें तो ये है, तो अब आपकी वाहवाही भी होगी। ठीक है, इसी तरह से हर एक वीडियो को ध्यानपूर्वक देखना है। ध्यानपूर्वक मैं इसलिए कहती हूँ कि जब आप ध्यानपूर्वक देखेंगे तो आप उस वीडियो से, उस टॉपिक से रिलेटेड अच्छे से समझ पाएंगे और कोई भी टेस्ट हुआ या परीक्षा हुई तो उसमें अपने आप को प्रस्तुत बहुत अच्छे से कर पाएंगे। वीडियो पसंद आएगा लाइक करना है, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि आपको हर एक विषय के, हर एक जो भी अपना सब्जेक्ट है उसके वीडियोस की नोटिफिकेशन प्राप्त होती रहेगी। ठीक है, तो अपने आप को अपडेटेड रखना है कम्युनिटी पोस्ट पर भी, ताकि आगे आने वाले वीडियोस की जानकारी प्राप्त होती रहे। शेयर करना है डियर मेरे प्यारे विद्यार्थियों, शेयर अधिक से अधिक कीजिए, ताकि आप जिस तरह से Magnet Brains online best education का लाभ ले रहे हैं, उसी तरह से आपकी तरह आपके फ्रेंड्स, आपके परिचित, आपके रिलेटिव्स जो भी हैं आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट में, सबको शेयर कीजिए लिंक, ताकि वे भी इसका लाभ ले सकें। Next Video में हम इसी चैप्टर के कंप्लीट चैप्टर रिवीजन में मिलने वाले हैं, जिसमें हर एक पंक्ति का, हर एक पार्ट का और लेखक की भावनाओं को दिल से समझेंगे। हाँ, मिलते हैं Next Video में। स्वस्थ रहिए, खुश रहिए, bye bye, thank you so much.